स्वागत है दोस्तों आपका Share Market का GYAN यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपने Groww app पर अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है
तो अब आप Groww app को कैसे यूज कर सकते हैं शेयर में इन्वेस्ट करने के लिए।
तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप इस वीडियो को पूरे अंत तक देखें ताकि आपको कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पर समझ में आ सके। और साथ में अभी तक अगर आपने Groww app पर अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू आप Groww app पर अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर देखिए, मैं अभी लॉगिन करके Groww app पर हूँ। यहाँ पर आपको सबसे पहले Nifty 50 और Sensex शो होता है। तो यहाँ पर Nifty 50 और Sensex दोनों ही एक इंडेक्स है जो Share Market के अपवर्ड या फिर डाउनवर्ड मूवमेंट को दर्शाते हैं। यहाँ पर Nifty 50 या फिर Sensex को हम देखकर समझ सकते हैं कि मार्केट ऊपर जा रहा है या फिर नीचे जा रहा है। तो अभी जैसे देखिए, Nifty 0.45% अपवर्ड की तरफ है और Sensex 0.42% अपवर्ड की तरफ है, मतलब मार्केट अभी ऊपर जा रहा है। यहाँ पर नए नए इन्वेस्टमेंट मार्केट में आ रहे हैं। और यहीं इसके उलट जैसे कि रेड में आ जाता है और माइनस का मार्क यहाँ पर शो होता है तो मतलब मार्केट नीचे जा रहा है। तो यहाँ पर आप जब भी ग्रीन सिग्नल देखें तो आप समझिए मार्केट ऊपर जा रहा है, और जब भी रेड सिग्नल देखें तो समझिए मार्केट नीचे जा रहा है। तो सबसे पहले आप ये डिटेल्स जान लीजिए। अब Nifty 50 और Sensex में क्या अंतर है हम ये जान लेते हैं। तो जो Nifty 50 है, यहाँ पर नाम से ही समझ में आता है, यहाँ पर 50 Stocks का एक मिला-जुला रूप यहाँ पर हमें दिखता है। और जो Sensex है वो 30 Stocks का एक मिला-जुला रूप है। तो ये Nifty 50 और Sensex हो जाता है। अब जैसे आपने Nifty 50 और Sensex के बारे में जान लिया, यहाँ पर इसके ठीक ऊपर देखिए ऑल Stocks का ऑप्शन आ रहा है, इसकी बात हम थोड़ी देर बात करते हैं। फिर जैसे यहाँ पर देखिए Top Gainers, यहाँ पर Top Gainers Nifty 100, मतलब Nifty 100 एक इंडेक्स है, वहाँ पर 100 Stocks को फॉलो किया जाता है। तो इन 100 Stocks में जो सबसे ज़्यादा बढ़ रहे हैं शेयर, उनका यहाँ पर डिटेल्स हमें शो होता है। तो यहाँ पर जैसे देखिए अभी के समय में नौ बजकर अड़तीस मिनट हो रहा है। इस समय जो अभी टॉप है Nifty 100 में वो ONGC है जो सबसे ज़्यादा मूवमेंट दिखा रहा है। फिर इसके बाद हीरो मोटर कॉर्प है जो कि साढ़े तीन परसेंट तक का अपवर्ड मूवमेंट हमें शो कर रहा है। फिर इसके बाद HPCL है, फिर ग्रासिम इंडस्ट्री है, फिर ITC stock है। फिर इसके बाद नीचे आके देखिए यहाँ पर Stocks News के हिसाब से शेयर्स को फॉलो किया जा रहा है। तो यहाँ पर ONGC में कुछ News आया जिसकी वजह से शेयर अपवर्ड के तरफ जा रहा है। फिर वोडाफोन आइडिया है जहाँ पर दस रुपये बीस पैसे का प्राइस चल रहा है और जो शेयर है वो आधा परसेंट डाउनवर्ड की तरफ है। इसी तरीके से रैमको सीमेंट्स है, फ्यूचर रिटेल है और TCS company है।
फिर इसके बाद नीचे आइए, यहाँ पर आपको शो होगा Nifty हंड्रेड में जो टॉप लूजर्स है, मतलब जो सबसे ज़्यादा पिटे हुए Stocks हैं उनके डिटेल्स हमें यहाँ पर शो होंगे। तो यहाँ पर देखिए मदरसन सुमी है जो साढ़े पाँच परसेंट तक गिरा है। फिर अदानी ट्रांसमिशन है जो करीब दो परसेंट तक शेयर टूटा है। फिर इसके बाद कोल इंडिया है, फिर उसके बाद जनरल इंश्योरेंस है, आल्केम लेबोरेटरीज है। तो ये सब Stocks है जो टॉप लूजर्स है आज के डेट में। फिर जैसे आप नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पर वॉच लिस्ट शो होता है। तो ये देखिए यहाँ पर आप अपना वॉच लिस्ट भी क्रिएट कर सकते हैं और अपने पसंदीदा Stocks को फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे देखिए मेरे अभी वॉच लिस्ट में पांच Stocks हैं, O N G C, Tata Motors, Motherson Sumi, Bank of Baroda और पी एन बी। तो यहाँ पर अगर हम व्यू ऑल वॉच लिस्ट में करेंगे तो यहाँ पर हमें एक साथ पूरा वॉच लिस्ट शो हो जाएगा। फिर यहाँ पर हम अपना वॉच लिस्ट क्रिएट भी कर सकते हैं, क्रिएट न्यू वॉच लिस्ट करके। तो ये कुछ बेसिक इन्फो हो जाता है हमारे होम पेज के बारे में। अब जैसे जान लेते हैं यहाँ पर ऑल Stocks कैसे काम करता है। तो देखिए ऑल Stocks पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपके पास एक फ़िल्टर का ऑप्शन आ जाता है। फ़िल्टर के ऑप्शन में आप देखिए इंडेक्स है, सेक्टर है, मार्केट कैप है, क्लोज प्राइस है, शॉर्ट बाई है, ये सारे डिटेल्स है। अब फिर जैसे सेक्टर्स में अभी हमारा सिलेक्शन किया गया है तो यहाँ पर सेक्टर्स में कई सारे सेक्टर्स हैं और उन सेक्टर्स के हिसाब से जो Stocks होंगे वो हमारे पेज पर आ जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पर एग्रीकल्चर सेक्टर है, अपरेल सेक्टर है, ऑटोमोबाइल सेक्टर है, बैंकिंग सेक्टर है, कंज्यूमर ड्यूरेबल सेक्टर है, डिराइव्ड मटेरियल सेक्टर है, एनर्जी है, फाइनेंशियल है, एफएमसीजी है, ये सारे सेक्टर्स है stock market में। तो जैसे एग्जांपल के लिए हम किसी पार्टिकुलर सेक्टर के Stocks के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर एग्जांपल में ले लेते हैं एफएमसीजी में हम देखना चाहते हैं कि कौन-कौन से Stocks है टॉप के। तो यहाँ पर सिंपली एफएमसीजी पर क्लिक करते हैं तो एफएमसीजी में भी देखिए कई सारे सेग्रीगेट सब सेक्टर्स है। तो यहाँ पर जैसे देखिए कंज्यूमर फूड है, फिर डिटर्जेंट एंड सोप है, ब्रीवरीज है, प्रिंटिंग स्टेशनरी है, सिगरेट्स है, house hold personal products, sugar और टी कॉफ़ी। तो टी कॉफ़ी में कौन सा शेयर है हमें ये देखना है, तो टी कॉफ़ी को सिंपली सिलेक्ट कर लेते हैं और फिर अप्लाई कर देते हैं। तो अप्लाई करने के बाद देखिए यहाँ पर हमारे पास कंप्लीट लिस्ट आ जाता है जो टी मैन्युफैक्चरिंग या फिर टी के बिजनेस में काम करते हैं। तो यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर टॉप में है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स, फिर उसके बाद C C L products, Tata coffee, Andrew Yule, Rossell India, Goodricke group. तो ये सारे कुछ कंपनीज हैं जो टी ट्रेडिंग या फिर मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो यहाँ पर जैसे एग्जांपल में हम टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। तो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर हमें सबसे पहले शेयर का अभी करेंट का क्या प्राइस चल रहा है वो हमें शो होगा और आज के दिन में ये कितना बढ़ा है वो यहाँ पर हमें शो होगा। तो जैसे देखिए अभी के समय में पॉइंट सेवन परसेंट अपवर्ड की तरफ शो हो रहा है और क्योंकि अभी मार्केट खुला हुआ है इसलिए ये अपवर्ड और डाउनवर्ड जाता ही जाएगा।
तो यहाँ पर देखिए, फिर यहाँ पर फूड प्रोडक्ट्स का ये शेयर है, तो इसलिए यहाँ पर फूड प्रोडक्ट लिखा गया। अब देखिए यहाँ पर हमें चार्ट्स हो रहा है, एक दिन का चार्ट, एक सप्ते का चार्ट, एक महीने का चार्ट, एक साल का चार्ट, तीन साल का चार्ट, पाँच साल का चार्ट। और यहाँ पर जब हम ऐसे क्लिक करते हैं मैक्सिमाइज होके हमें यहाँ पर ऑल Charts का ऑप्शन भी आ जाता है। तो ऑल Charts देखते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि पहले के समय में शेयर का क्या भाव चलता था। तो ऐसे करके हम Charts के हिसाब से जान सकते हैं कि शेयर प्राइस कब के समय में कितना रुपये था और अभी के समय में कितने रुपये है। तो यहाँ पर जैसे देखिए एग्जाम्पल में एक साल का हम शेयर प्राइस देखते हैं कि एक साल पहले कितना शेयर का प्राइस चल रहा था। तो देखिए 19 नवंबर 2020 के समय में शेयर का प्राइस पाँच सौ पंद्रह रुपये साठ पैसे चल रहा था और अभी के समय में आठ सौ चौवन रुपये चल रहा है। तो आप देखकर समझ पा रहे हैं करीब 64% का अपवर्ड मूवमेंट आया है। यानी कि आप अगर एक सौ रुपये लगाए होते तो अभी आपका पैसा एक सौ चौंसठ रुपये हो जाता। तो यहाँ पर Charts हमें ये दर्शाता है और ये बताता है। तो एग्जाम्पल में देखिए आप तीन साल का चार्ट देखें तो तीन साल में इस शेयर ने दो सौ नब्बे परसेंट तक का रिटर्न दे दिया। पाँच साल का चार्ट देखें तो यहाँ पर छः सौ तेरह परसेंट तक का रिटर्न हमें दिख चुका है। अब जैसे हम नीचे आते हैं तो हमें अदर डिटेल्स भी शो होते हैं किसी भी शेयर्स के बारे में। तो जैसे देखिए टुडे का लो और हाई दिखाता है हमें यहाँ पर। जैसे आज के दिन में आठ सौ सैंतालीस रुपये लोएस्ट था और आठ सौ चौवन रुपये हाईएस्ट है आज के समय में। अब देखिए 52 वीक लो और हाई, यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि लोएस्ट शेयर प्राइस कौन सा था और 52 हाई में दिखाया जाता है हाईएस्ट प्राइस कौन सा था पिछले एक सालों में। तो यहाँ पर जैसे देखिए एक साल में जो हाईएस्ट प्राइस गया था वो आठ सौ नब्बे रुपये के आसपास गया था और एक साल के अंदर जो लोएस्ट प्राइस गया था वो चार सौ पंचानवे रुपये के आसपास गया था। अब देखिए यहाँ पर हमें वॉल्यूम शो हो रहा है, प्रीवियस क्लोज शो हो रहा है और ओपन शो हो रहा है। ओपन मतलब आज के दिन में कितना रुपए पे खुला, प्रीवियस क्लोज मतलब जो लास्ट ट्रेडिंग डेट था उस दिन को कितने रुपए पे क्लोज हुआ। अब वॉल्यूम मतलब कि आज के डेट में कितने शेयर्स का लेन देन किया गया है मार्केट में। अब जैसे नीचे आते हैं तो हमें मार्केट डेप्थ का ऑप्शन आता है। यहाँ पर देखिए बिड प्राइस मतलब हो जाता है परचेज प्राइस और आस्क प्राइस मतलब हो जाता है सेल प्राइस। तो मार्केट में अभी के समय में आठ सौ पचपन रुपये पर सेलिंग ऑर्डर है टॉप में और बिडिंग प्राइस है यानी कि परचेज प्राइस है आठ सौ पचपन रुपये पचपन पैसे का। तो यहाँ पर हमें पता चलेगा कि मार्केट में क्या-क्या ऑर्डर लगा हुआ है। तो अभी जैसे देखिए मार्केट में अब क्या हो गया कि आस्क प्राइस यानी कि सेल प्राइस आठ सौ छप्पन रुपये हो गया और जो बाई प्राइस है वो आठ सौ पचपन रुपये हो गया। मतलब कि जो शेयर सेल करना चाहते हैं वो आठ सौ छप्पन रुपये मांग रहे हैं और जो शेयर बाई करना चाहते हैं वो आठ सौ पचपन रुपये पंचानवे पैसे मांग रहे हैं। फिर यहाँ पर नीचे देखिए हमें एनालिस्ट एस्टिमेट शो होगा। यहाँ पर एनालिस्ट कुछ सत्रह एनालिस्ट है, उनका डिटेल्स यहाँ पर Groww शो करते हैं। तो यहाँ पर बाई में छिहत्तर परसेंट का एनालिस्ट का वोटिंग है, होल्ड में ग्यारह परसेंट का एनालिस्ट का वोटिंग है, सेल पे ग्यारह परसेंट का एनालिस्ट का वोटिंग है। फिर भी यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप इन सब एनालिस्ट को देखकर किसी भी शेयर में इन्वेस्ट ना करें, आप अपने से डिसाइड करने के बाद और रिसर्च करने के बाद ही किसी शेयर में इन्वेस्ट करें।
अब देखिए यहाँ पर फंडामेंटल्स में हमें शेयर्स के बारे में कुछ डिटेल्स पता चलते हैं। जैसे देखिए मार्केट कैप, मार्केट कैप में अठहत्तर हज़ार एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए है।
मतलब अगर कंपनी के हर एक शेयर को आठ सौ पचपन रुपये पे बेचा जाए तो हमें अठहत्तर हज़ार करोड़ रुपए मिलेंगे।
आर ओ ई का मतलब हो जाता है रिटर्न ऑन इक्विटी, मतलब इनिशियल इन्वेस्टमेंट पे कंपनी कितना रिटर्न कमा रही है। पी रेशियो मतलब हो जाता है प्राइस टू अर्निंग रेशियो। यहाँ पर पी रेशियो जितना ज़्यादा रहता है ये ऐसा माना जाता है कि शेयर्स में उतना ज़्यादा ग्रोथ शो होने वाला है, और पी रेशियो जितना कम होता है तब ये माना जाता है कि जो शेयर है वो कम ग्रोथ वाला है, नॉर्मली ये माना जाता है। और पी रेशियो के जरिए हम ये भी जान सकते हैं कि कौन सा शेयर ओवर वैल्यूड है और कौन सा शेयर अंडर वैल्यूड है। अब देखिए ई पी एस हमें शो हो रहा है सात रुपये अठहत्तर पैसे, मतलब आठ सौ छप्पन रुपये का अगर हम शेयर खरीदते हैं तो कंपनी सात रुपये अठहत्तर पैसे एक शेयर पर कमाती है। फिर इसके बाद देखिए P B ratio, price to book ratio, मतलब जो शेयर का प्राइस है वो मान ले वो एक सौ रुपये है,
तो टाटा कंज्यूमर का बुक प्राइस पाँच सौ अड़तीस रुपये है।
ये सब मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको सेपरेट वीडियो चाहिए तो इन सब डिटेल्स के बारे में तो आप ज़रूर वीडियो के नीचे कमेंट करें ताकि मैं एक सेपरेट वीडियो बना सकूँ। अब फिर नीचे आइए, देखिए यहाँ पर हमें फाइनेंशियल शो हो जाएगा कंपनी का कि मतलब कंपनी ने पिछले कुछ सालों में कैसे कमाई किया है, ये सारे डिटेल्स हमें यहाँ पर पता चल जाएगा। जैसे देखिए अगर हम ईयरली कर लेते हैं तो हमें पता चलेगा पिछले कई सालों से शेयर का जो रेवेन्यू है वो बढ़ता जा रहा है, और अगर प्रॉफिट देखा जाए तो प्रॉफिट भी जो है वो अपवर्ड डाउनवर्ड अपवर्ड अपवर्ड जा रहा है। फिर यहाँ पर नेटवर्थ में देखिए, यहाँ पर पता चलेगा कि कंपनी का बुक वैल्यू कैसे बढ़ रहा है। तो यहाँ पर देखिए धीरे धीरे ये बुक वैल्यू भी बढ़ रहा है, तो इसलिए यहाँ पर जो पी रेशियो है वो बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा है कि शेयर और ज़्यादा आगे कमाई करेगा और इन्वेस्टर्स को रिटर्न कमा कर देगा। अब देखिए यहाँ पर अबाउट में हमें पता चल जाएगा कि कंपनी के प्रोडक्ट्स क्या-क्या है और कंपनी किसके नाम से रजिस्टर्ड है, और कंपनी के कुछ बेसिक डिटेल्स हमें पता चल जाएंगे। जैसे देखिए पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स है, मैनेजिंग डायरेक्टर जो कंपनी का वो मिस्टर सुनील डिसूजा है, और जो कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी वो उन्नीस सौ बासठ के समय हुई थी। और एन एस ई पे ये सिंबल पर ट्रेडिंग होता है, और यहाँ पर ये जो ब्रांड्स है वो हमें शो हो जाएंगे। फिर यहाँ पर देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हमें शो होगा। तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखकर हम समझ सकते हैं कि शेयर्स में कौन-कौन इन्वेस्टेड है। तो प्रमोटर्स मतलब हो जाता है जो ओनर है वो चौंतीस परसेंट तक का शेयर होल्ड करके रखे है। रिटेल मतलब हो जाता है पब्लिक, वो छब्बीस परसेंट तक का शेयर होल्ड करके रखे है। फॉरेन इंस्टीट्यूशन मतलब हो जाता है विदेशी कंपनियां जो पच्चीस परसेंट तक शेयर में अपना मालिकाना हक रखती है। म्यूचुअल फंड्स हो जाता है मतलब एक तरीके से पब्लिक जो साढ़े सात परसेंट का शेयर होल्ड करके रखे हैं। और यहाँ पर अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस है जो इन सबसे अलग है, वो करीब साढ़े पाँच परसेंट तक का शेयर होल्ड करके रखे हैं।
तो ये कुछ बेसिक डिटेल्स थे। फिर यहाँ पर देखिए अभी कंपनी में क्या न्यूज़ चल रहा है, ये हम न्यूज़ टैब को देखकर पता कर सकते हैं। फिर इसके बाद इवेंट्स भी है, जो आने वाले समय में क्या-क्या चेंजेस आने वाले हैं कंपनी में, वो सब डिटेल्स हमें यहाँ पर बताते हैं। जैसे कि डिविडेंड कब मिलने वाला है, या फिर बोनस और राइट इशू हुआ है कुछ, या फिर होने वाला है उनके डिटेल्स, और या फिर कुछ कंपनी की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया, वो सारी डिटेल्स हमें इवेंट्स के थ्रू पता चल जाता है। तो ये कुछ बेसिक डिटेल्स हमें Groww app पर ही पता चल जाता है। और ज़्यादा एडवांस डिटेल्स हमें जानना है तो हम गूगल वगैरह पे सर्च भी कर सकते हैं। अब जैसे मान लेते हैं आपको कंपनी पसंद आ गई और आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप बाई वाले बटन से यहाँ पर अपना शेयर खरीद सकते हैं। तो बाई वाले बटन पर सिंपली क्लिक करना है और मान लेते हैं आपको यहाँ पर अपना पैसा इन्वेस्ट करना है, तो मिनिमम जो इन्वेस्टमेंट होगा वो एक शेयर का होगा। तो एक शेयर का जो प्राइस है वो आठ सौ पचपन रुपये चल रहा है। तो आपको ये आठ सौ पचपन रुपये अपने फंड्स में पहले ऐड करना होगा, तब उसके बाद आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं बाइंग का। तो यहाँ पर जैसे देखिए मान लेते हैं मुझे दस शेयर खरीदना है तो सिंपली दस लिखना है। अब जैसे देखिए यहाँ पर अगर आपके अकाउंट में बैलेंस है तो आप सिंपली बाई ऑर्डर यहाँ पर प्लेस कर सकते हैं, और अगर आपके अकाउंट में बैलेंस नहीं है तो कुछ इस तरीके का डिटेल शो होगा आपके पास। जैसे देखिए available amount is not enough, तो ऐड मनी हमें करना पड़ेगा। तो जैसे दस शेयर खरीदने के लिए हमें आठ हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये करीब लगेंगे। तो ऐड फंड्स में करके हम अपने बैलेंस को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। फिर जैसे कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ पर हम यूपीआई के थ्रू अपने बैलेंस को ऐड कर सकते हैं। तो जैसे देखिए गूगल पे से हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, फ़ोन पे या फिर अदर यूपीआई आईडी को देकर भी अपने फंड्स को ऐड कर सकते हैं और शेयर को बाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर बाई करने से पहले आपको एक और डिटेल्स ज़रूरी है जानना। यहाँ पर जैसे देखिए टाइप में अभी डिलीवरी सिलेक्ट किया हुआ है, अगर डिलीवरी नहीं रहेगा तो यहाँ पर एक इंट्राडे का ऑप्शन हो जाएगा। तो इंट्राडे जो रहता है वो सिंपली सेम डे को ख़रीदने और बेचने को कहा जाता है। तो यहाँ पर अगर आप इंट्राडे में ख़रीदते बेचते हैं तो यहाँ पर आपका जो शेयर है वो आपको उसी दिन बेचना पड़ जाएगा और वो बेचने का समय तीन बजे तक का रहेगा। अगर आप तीन बजे तक नहीं सेल करते अपने शेयर को तो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा और उस समय हो सकता है आपको कुछ चार्जेस भी देना पड़ जाए। तो ये डिटेल्स आप ध्यान में रखना। तो यहाँ पर अगर आप शेयर को खरीद कर लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप हमेशा टाइप में यहाँ पर डिलीवरी को सिलेक्ट करें। इससे क्या होगा, जब भी आप शेयर खरीदेंगे तो वो आपको डायरेक्ट डीमेट अकाउंट में आ जाएगा और आपके अकाउंट्स में हर समय रहेगा। तो ये बात आप हमेशा ध्यान में रखना। अब देखिए यहाँ पर जो प्राइस है वो मार्केट किया गया, तो मार्केट मतलब सिंपली जो प्राइस मार्केट में चल रहा है उस प्राइस पे हमारा बाइंग हो जाएगा। जैसे डेप्थ में अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आस्क प्राइस आठ सौ चौवन रुपये पे चल रहा है। तो आठ सौ चौवन रुपये पे अगर हम दो शेयर खरीदते हैं तो दो शेयर इस प्राइस पे बाई हो जाएगा।
अब जैसे मान लेते हैं आप मार्केट के प्राइस पर नहीं खरीदना चाहते शेयर को और आप इंतज़ार करना चाहते हैं आठ सौ पचास रुपये पर आने का, तो यहाँ पर सिंपली लिमिट प्राइस कर दीजिए। लिमिट प्राइस करने के बाद यहाँ पर सिंपली आप आठ सौ पचास रुपये दे दीजिए। जैसे कि आप आठ सौ पचास में ख़रीदना चाहते हैं तो आठ सौ पचास लिख दीजिए और फिर अपना बाई ऑर्डर प्लेस कर दीजिए। तो इस तरीके से आपका शेयर बाई हो जाएगा। अब जैसे आपका शेयर बाई हो जाता है और कुछ समय बाद आपको प्रॉफिट शो होता है और आप बेचना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पर सिंपली देखिए डैशबोर्ड में आना पड़ेगा। तो यहाँ पर जैसे देखिए मेरे पास एक शेयर है नेटफिट बोलकर, वो मेरे होल्डिंग में शो हो रहा है। तो सिंपली जब आप शेयर खरीदते हैं टाटा कंज्यूमर या फिर कोई भी शेयर, तो वो आपके होल्डिंग्स में शो होने लग जाएगा। तो यहाँ पर सिंपली सिलेक्ट करना, तो टी पिन का आपको ऑप्शन आएगा, टी पिन में ओ टी पी डालकर आपको वेरीफाई करना। फिर ये सब हो जाने के बाद आपके पास सेल ऑप्शन आ जाएगा। सेल ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पर डिलीवरी सिलेक्ट करना और यहाँ पर अपना प्राइस देना है। अगर आप मार्केट प्राइस पे बेचना चाहते हैं तो मार्केट सिंपली कर दीजिए, और आप अगर अपना प्राइस देकर बेचना चाहते हैं तो लिमिट करिए और यहाँ पर टाइप में डिलीवरी करिए जब आप शेयर को बेचना चाहते हैं परमानेंटली। तो इस तरीके से जब आप सेल पर क्लिक कर देंगे तो आपका शेयर यहाँ पर सेल हो जाएगा और अगले एक से दो दिनों के अंदर आपके अकाउंट में बैलेंस भी आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पर कंप्लीट डिटेल समझ में आ गया होगा कि कैसे हम Groww app को यूज करें स्टॉक इन्वेस्टमेंट के लिए। अगर आपके पास कोई भी डाउट है तो आप वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट करें, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपके कमेंट की रिप्लाई करने की। साथ ही आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिल सके।